नमस्कार दोस्तों, आप लोग देख रहे हो द बेस्ट gardening चैनल और आज का टॉपिक है टमाटर के ऊपर। तो अगर आप भी टमाटर उगा रहे हो घर पे तो ये वीडियो ज़रूर देखें। तो मैं पूरा जो डिटेल्स नहीं दे रहा हूँ यहाँ पे कि कैसे टमाटर के सैपलिंग्स तैयार किया जाता है, कैसे उसको मिट्टी में बिठाया जाता है, ऐसा करूँगा तो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो दोस्तों कोई भी आप अगर पौधे मतलब टमाटर के अगर सैपलिंग अगर आप ख़रीद के ले आओगे या सीड सीड से भी आप तैयार करोगे तो कोई दिक्कत नहीं होता, ये आसानी से उग जाते हैं। और अगर आप अच्छे एक सॉइल मिक्स या potting mix में इसको डाल दोगे तो ये टमाटर के पौधे बहुत जल्दी बड़े हो जाते हैं और flowering आना स्टार्ट हो जाता है। लेकिन मेन जो टाइम होता है वो है कि जब फ्लावर आना चालू हो जाए उस टाइम उस टाइम से मेन जो है आपको काम करना स्टार्ट करना होता है। तो जब टमाटर के पौधे में flowering स्टार्ट होगा तो उसके बाद आपको क्या करना है, फोर जो अहम टिप्स है वही मैं बताऊंगा। हाँ तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करना और नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करना था चैनल को। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों टमाटर जो है बहुत हेवी फीडर है, मतलब मतलब इन पौधे को बहुत सारा खाना चाहिए। अच्छा अगर आप फ्रूटिंग चाहते हो, मतलब ज़्यादा टमाटर चाहते हो तो इनको बहुत सारा खाना आपको देना पड़ेगा। और एक चीज़ ध्यान पे रखना दोस्तों कि आप जब टमाटर के पौधे लगाते हो तो आपका एम होता है टमाटर मतलब कितना फ्रूटिंग आपको मिलेगा। आपका एम ये नहीं होता कि पौधा कितना बड़ा हो जाए और पौधा कितना घना हो, ठीक है ना। तो एक चीज़ ध्यान पे रखिए कि जितने भी ज़्यादा साकर्स है, मतलब नीचे से जो छोटे-छोटे जो शाखाएं निकलता है और जितना ये आप देख सकते हो कितने बड़े-बड़े ये जो पत्ते हैं, तो ये पत्ते का कोई काम नहीं, इस पे टमाटर भी नहीं आएंगे, तो इसका रहना का कोई मतलब नहीं है। तो इसके लिए ही दोस्तों जितने भी इतने आपको बड़े-बड़े पत्ते दिख रहे हो जो कोई काम का नहीं है, तो वो सब पत्ते को आपको काट देना है। तो ख़राब लगता है इतना अच्छे जो है आप पौधे के पत्ते को काट रहे हो। जब आपके पास अच्छे पौधे होंगे तो उसके पत्ते काटने में भी आपको दिल दुखेगा, लेकिन ये काट देना है अगर आपको ज़्यादा फ्रूटिंग चाहिए, क्योंकि ये जो इतने बड़े-बड़े पत्ते हैं ये बहुत सारे जो है खाना, मतलब जो टमाटर उगने के लिए चाहिए वो ये खा लेते हैं। इसके वजह से टमाटर ठीक तरह से ग्रोथ नहीं करता और टमाटर ठीक तरह से होता नहीं है। तो जितने भी साकर्स और बड़े-बड़े पत्ते आपको दिख जाए तो सभी पत्ते को आपको काट देना है। दोस्तों सेकेंड पॉइंट है कि सपोर्ट। तो टमाटर के प्लांट्स नाजुक होते हैं, ये अपने जो है वज़न खुद रख नहीं पाते, तो इसके लिए ये टमाटर के प्लांट्स को जो है आपको सपोर्ट देना होगा ही होगा। तो जब ये थोड़ा बड़े होना स्टार्ट हो जाए तो इसको एक स्टिक जैसे मैंने इसे बाँध इसे बाँध के रखा है स्टिक के साथ, इसे आपको बाँध देना है। लेकिन एक स्टिक से काम नहीं चलेगा, जब इसमें टमाटर आएगा और टमाटर का वज़न ज़्यादा हो जाएगा तब इसको और भी आपको जो है दो तीन साइड से सपोर्ट देना है, नहीं तो ये प्लांट टूट सकता है और आपका जो प्लांट मर भी सकता है, ठीक है ना। तो सपोर्ट सब टमाटर के प्लांट्स को चाहिए, सपोर्ट आपको देना ही होगा। मैंने मेरा जितने भी टमाटर के प्लांट्स हैं सभी को जो है मैंने सपोर्ट दे के रखा है। तो आप देख सकते हो सभी प्लांट में जो है मैंने स्टिक बांध के रखा हुआ है, ठीक है ना। तो आपको भी ऐसे ही जो है अपने प्लांट्स में स्टिक बांध के रखना है अगर आप अच्छे फ्रूटिंग चाहते हो और टमाटर को अगर बड़ा होने देखना चाहते हो तो ज़रूर सपोर्ट मस्ट है। तो प्लांट जब से थोड़ा बड़ा होना स्टार्ट करेगा तभी से जो है सपोर्ट देना चालू कर दीजिए। अब दोस्तों नेक्स्ट काम जो करना है आपको कि टमाटर के प्लांट्स को टाइम टू टाइम उसके जो है जड़ों में आपको एक्स्ट्रा मिट्टी डालते रहना है। कभी भी टमाटर के प्लांट्स अब जिस पॉट में या ग्रो बैग में बिठा रहे हो पूरा मिट्टी डाल के प्लांट मत बिठाइए, थोड़ा सा मिट्टी डालिए, टमाटर के प्लांट को बिठाइए। अब जितना बड़ा होता रहेगा उतने आप जो है मिट्टी डालते रहिए। ये जो आप कांटेदार चीज़ देख रहे हो ये मेनली अनडेवलप्ड रूट्स है शाखों में। जब ये मिट्टी के नीचे जाएगा तो ये रूट्स में तब्दील होगा और आपके प्लांट और भी मजबूत होगा, ठीक है ना। तो टाइम टू टाइम इसके जड़ों में जो है आपको मिट्टी डालते रहना है, इससे आपको ज़्यादा टमाटर मिलेगा। दोस्तों नेक्स्ट जो है आपको टमाटर के प्लांट्स को हर टेन डेज़ में खाद देते रहना है। तो ये मेरा ऑर्गेनिक खाद है पूरा, क्योंकि मैं वेजिटेबल्स में इनऑर्गेनिक खाद नहीं डालता हूँ। तो मैं इसको कैसे प्रिपेयर करता हूँ मैं अलग से एक वीडियो बना के आपको दे दूँगा। तो ज़रूर ऑर्गेनिक खाद अपने वेजिटेबल्स में डालें और टमाटर में डालें, बहुत अच्छा जो है उसका ग्रोथ आएगा। अब दोस्तों लास्ट पॉइंट मैं बोलूँगा कि अच्छा फ्रूटिंग के लिए ज़रूर जो है आपको अपने टोमेटोज़ के जो प्लांट है उसको नीम ऑयल से स्प्रे करना है हर वीक या टेन डेज़ के गैप में। इससे कोई जो है कीड़े मकोड़े का अटैक नहीं होगा। कीड़े मकोड़े के अटैक से आपके टमाटर के जो है फ्लावर ख़राब हो सकता है और झड़ सकते हैं, टमाटर भी ख़राब हो सकता है। और अगर कोई फंगल अटैक पत्तों में हो गया या दूसरा कोई पत्तों में या आपके टमाटर के प्लांट में कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो ज़रूर एक काका जो है इसका स्प्रे कीजिए। सेवन डेज़ में एक बार तो करेंगे तो ज़रूर वो प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों यही जो है ये सब पॉइंट्स, पांचों पॉइंट आपको फॉलो करना है आपके टमाटर के प्लांट में flowering आने के बाद। तो ज़रूर उसमें ये करेंगे तो अच्छा आपको फ्रूटिंग मिलेगा और अच्छा बड़ा साइज़ का टमाटो मिलेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो आज के लिए इतना ही, अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करना। तो चलिए दोस्तों चलते हैं आज, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ।